इस कहानी की शुरुआत में हमें एक रेसिंग ग्राउंड को दिखाया जाता है जिसमें गिगानिया नाम का रेसर सबसे आगे होता है, लेकिन तभी एक मामूली स्नेल आकर गिगानिया को टक्कर देने लगता है और वो ये रेस जीत जाता है। लेकिन फिर हमें पता चलता है कि ये रेस तो टीवी पर चल रही थी और उस स्नेल का सपना होता है कि वो भी गिगानिया स्नेल का नाम थियो होता है, लेकिन उसने खुद अपना नाम turbo रख रखा होता है।
उस की तरह
वो गिगानिया को अपना आइडियल मानता है क्योंकि गिगानिया हमेशा कहा करता था कि कोई सपना बड़ा नहीं होता और कोई सपना देखने वाला छोटा नहीं होता। ये सुन turbo में भी जोश आ जाता है और वो भी रेसिंग करने के लिए ट्रैक तैयार करता है, लेकिन स्लो स्पीड होने की वजह से वो कुछ सेंटीमीटर की दूरी को भी सात मिनट में कवर करता है। फिर अगली सुबह हमें दिखाया जाता है कि turbo अपने पूरे झुंड के साथ एक टमाटर गार्डन में रहता है और turbo का भाई चेट हमेशा की तरह आज भी उसे रेसिंग की दुनिया छोड़कर असली दुनिया में, लेकिन turbo उसकी बातों पर ध्यान नहीं देता।
कहता है जीने के
फिर वो सभी टमाटर के गार्डन में आ जाते हैं जहाँ turbo का सारा झुंड टमाटर तोड़कर इकट्ठा किया करते थे ताकि उन्हें खा पाए, लेकिन turbo अपने काम में भी टमाटर के साथ रेसिंग करने लग जाता है जिससे सब फिर से उसका मजाक उड़ाने लग जाते हैं। इन सब की वजह से turbo के भाई चेट को बहुत शर्मिंदगी का सामना करना पड़ता है। तभी चेट के पास सभी स्नेल का लीडर कार्ल आता है जो चेट को अपने भाई को समझाने को कहता है। turbo भी काफी उदास हो जाता है और जब turbo खाना खा रहा होता है तो चेट उसके पास आता है और उसे समझाता है कि हम सबकी सीमाएं होती है, इसीलिए हमें कायनात के मुताबिक चलना चाहिए क्योंकि कोई भी स्नेल रेस नहीं कर सकता क्योंकि हमारी स्पीड बहुत कम होती है। लेकिन फिर भी तुम ये जिद नहीं छोड़ते जिससे सभी तुम्हारा मजाक उड़ाते हैं, इसीलिए तुम्हें अपनी हकीकत को अपनाना होगा जिससे तुम खुश रह पाओगे। तभी वहाँ एक शैतान बच्चा आ जाता है जो छोटे कीड़े मकोड़ों को मार दिया करता था, इसीलिए स्नेल उससे बहुत डरते थे। इसी वजह से वो सब डरकर शेल में छिप जाते हैं।
जब गैराज में रात
गिगानिया का शो देख रहा होता है तो गलती से उसे ड्रिंक वायर पर गिर जाती है जिससे वो टीवी खराब हो जाती है। turbo उस टीवी को चलाने की बहुत कोशिश करता है लेकिन इससे वो टीवी नीचे गिर जाती है। turbo इससे बहुत उदास होता है, मगर चेट इससे खुश था क्योंकि अब थियो ख्याली दुनिया को छोड़कर हकीकत में जिएगा। तभी एक पका हुआ टमाटर नीचे गिरने लगता है लेकिन उनकी पहुंच से दूर घास में चला जाता है जिसे turbo वापस लाने जाता है। लेकिन तभी ग्रास कटर उसके पास आने लगता है तो turbo का भाई उसे टमाटर लेकर आने से मना कर देता है, लेकिन फिर भी turbo उस टमाटर को लाने के लिए मैदान में कूद जाता है और turbo फिर अपनी इमेजिनेशन में ऐसा फील करता है जैसे वो बहुत होता है और वो मशीन के नीचे आने वाला होता है कि तभी उसका भाई पानी के प्रेशर से धक्का देकर उसे बचा लेता है और फिर उसे बहुत डांटता है।
वो स्लो फास्ट हो
इससे turbo बहुत उदास होकर वहाँ से चला जाता है। वो चलते चलते एक ब्रिज पर पहुँच जाता है, तभी उसकी नजर आसमान में जाती है और उसे टूटता हुआ तारा दिखाई देता है। turbo आंखें बंद कर रेसर बनने की विश मांगता है, लेकिन जब वो आँख खोलता है तो एक प्लेन होता है। तभी एक ट्रक हाई स्पीड में आता है जिससे turbo हवा के दबाव की वजह से उछलकर एक रेसिंग कार पर गिर जाता है और तभी वहाँ रेस स्टार्ट हो जाती है जिससे turbo उड़कर ड्रैग रेस के इंजन में फंस जाता है जिससे उसके डी एन ए में नाइट्रस ऑक्साइड मिल जाता है। इस वजह से अब उसके सेल्स बहुत फास्ट काम करने होकर रोड पर गिर जाता है।
बेहोश होने लग जाते
अगली सुबह जब वो गार्डन के गैराज में पहुंचता है तो वो देखता है कि उसके पास सुपर स्पीड और असली कार जैसी कुछ पावर्स आ गई है जिससे वो बहुत हैरान होता है अगले दिन जब वो गार्डन में जाता है तो वहाँ पर भी उसकी कुछ पावर एक्टिवेट होने लगती है जिन्हें वो कंट्रोल नहीं कर पा रहा था, इसीलिए वो चलते चलते बाहर आ जाता है जहाँ शैतान बच्चा turbo को मारने की कोशिश करने लगता है तो turbo बहुत ही स्पीड में उसे बच जाता है, जिस वजह से अब turbo को पता चल जाता है कि उसके पास सुपर कार जैसी स्पीड आ गई है। फिर turbo उस बच्चे को सबक सिखाने लगता है, जिससे लेकिन turbo स्पीड की वजह से उसकी साइकिल में फंस जाता है और वो साइकिल उनके टमाटर के पेड़ में जाकर गिर जाती है, जिसकी वजह से उनके टमाटर के घर टूट जाते हैं।
जाता है।
इससे गुस्सा होकर कार्ल turbo और उसके भाई को उनके झुंड से बाहर निकाल देते हैं। चेट इन सब की वजह से turbo पर बहुत गुस्सा करता है। तभी एक कौवा चेट को उठाकर ले जाता है। ये देख turbo बहुत स्पीड में अपने भाई को बचाने जाता है। वहीं चेट को खाने के लिए दो कौवे और आ जाते हैं और वो तीनों कौवे आपस में झगड़ने लगते हैं और एक कौवा चेट को खाने लगता है, लेकिन तभी turbo वहाँ आकर उसे बचा लेता है। लेकिन turbo खुद कौवे के पेट में चला जाता है, मगर turbo अपनी स्पीड की मदद से उस कौवे को मारने लगता है और turbo उसके मुंह से बाहर आ जाता है, जिससे उन दोनों की जान बच जाती है। लेकिन तभी टीटो नाम का आदमी वहाँ आकर और उन्हें अपने दोस्तों के पास ले आता है जहाँ स्नेल की रेस करवाने वाले थे।
है उन दोनों को
वहाँ और भी स्नेल रेसर होते हैं। टीटो उन्हें भी रेस में डाल देता है और रेस के दौरान turbo की स्पीड देख सब शॉक्ड हो जाते हैं और वहाँ मौजूद दूसरे स्नेल उससे पूछते हैं कि सब तुमने कैसे किया। लेकिन तभी चेट turbo को एक कोने में ले जाकर कहता है कि हम घर चलकर तुम्हें ठीक कर देंगे। तो turbo कहता है कि मैं अपनी नई पावर के साथ खुश हूँ। वहीं turbo को टीटो हाथ में उठाकर चेयर्स करता है। तभी टीटो का भाई एंजेलो वहाँ आ जाता है और टीटो को बहुत डांटता है कि हमारा काम स्नेल की रेस करना नहीं बल्कि टाकोस बेचना है, क्योंकि उनकी टाकोस की शॉप होती है। लेकिन अभी उनका धंधा मंदा चल रहा था, जिससे उनकी ज्यादा सेल्स नहीं होती थी। टीटो turbo को खाना खिलाता है और उसे सुला देता आते हैं जिनका लीडर विप्लेश होता है।
बाकी स्नेल है।
विप्लेश turbo को अपनी गैंग में शामिल होने का ऑफर करता है, लेकिन turbo उनको स्लो बोलकर उनकी इंसल्ट कर देता है, जिससे उन सभी स्नेल को turbo पर बहुत गुस्सा आ जाता है और वो वापस से एक रेस करने को कहते हैं। फिर विप्लेश turbo को बाहर लेकर जाता है और बताता है कि जो पहले स्टार लाइट के बोर्ड पर पहुंचेगा वही जीतेगा। फिर रेस स्टार्ट होती है और वो सभी स्नेल अलग अलग टेक्निक से दौड़ने लगते हैं, मगर turbo अपनी सुपर स्पीड से सभी को बीट करता हुआ आगे बढ़ता है। लेकिन लास्ट में turbo जंप नहीं कर पाता, लेकिन बाकी के स्नेल फिनिश लाइन पर पहुंच जाते हैं। तभी विप्लेश कहता है कि स्पीड होने से कुछ नहीं होता, स्पीड के साथ साथ टेक्निक भी होनी चाहिए। turbo भी इससे इम्प्रेस हो जाता है। अगले दिन टीटो अपनी शॉप के होर्डिंग बोर्ड पर turbo के बारे में लिखता है क्योंकि जैसे टीटो को ज्यादा कस्टमर मिलेंगे और उसके टाकोस ज्यादा बिकेंगे।
इसकी वजह टीटो को
लेकिन पूरा दिन इंतजार करने पर भी उसकी शॉप पर कोई नहीं आता। वहीं turbo को उसका भाई उसे डांट रहा होता है कि तभी वहाँ टीटो आ जाता है और वो turbo कहता है कि उसका एक टीवी शो बनाएगा। तभी उसे उसके फेवरेट रेसर गिगानिया का एड दिखाई देता है और turbo टीटो को इंडी पाँच सौ रेस में पार्टिसिपेट करने के बारे में इशारे से बताता है। तो टीटो को यह आइडिया बहुत अच्छा लगता है और फिर अपने भाई एंजेलो से बात करता है क्योंकि रेसिंग में एंट्री के लिए उनको पैसे चाहिए थे, लेकिन उसका भाई उसे पैसे देने से मना कर देता है। वहीं दूसरी तरफ चेट turbo को बहुत समझाता है कि एक स्नेल रेस में हिस्सा नहीं ले सकता। दूसरी तरफ एंजेलो भी टीटो को यही समझाता है कि एक स्नेल रेस नहीं कर सकता।
इसी वजह से एंजेलो एक स्नेल पर अपनी जिंदगी कमाई नहीं लगाना चाहता।
मार्केट के लोगों से
लोगों से सपोर्ट करने का बोलता है, लेकिन वो भी मना करके चले जाते हैं। अब सभी स्नेल और turbo मिलकर एक प्लान बनाते हैं और वो एक बस का टायर पंचर करके उसे रोकते हैं और turbo अपनी स्पीड का जलवा दिखाता है, जिससे सब बहुत इम्प्रेस हो जाते हैं और उनके मॉल में सभी दुकानों से सामान खरीदते हैं, जिससे आज बहुत दिनों में उनका धंधा चलता है, जिससे टीटो का भाई एंजेलो और बाकी सब बहुत खुश होते हैं। तो टीटो एंजेलो को बताता है कि जब इतने से लोगों से इतनी सेल हुई है तो अगर turbo ने रेस किया तो कितनी ज्यादा कमाई होगी। लेकिन एंजेलो फिर भी रेडी नहीं होता, लेकिन उसके बाकी दोस्त एंट्री फीस देने के लिए तैयार हो जाते हैं और अब सब वहाँ जाने के लिए निकलते हैं सिवाय एंजेलो के। एंजेलो जब अपने लॉकर में देखता है तो वहाँ से उसके सभी पैसे गायब होते हैं लेकर आ गया था।
वजह से भी क्योंकि
वही टीटो और बाकी सब turbo को रेस के लिए तैयार करते हैं और अब वो इंडियानापोलिस पहुंच जाते हैं। टीटो और बाकी सब वहाँ पहुंचकर बहुत खुश होते हैं। टीटो जब रजिस्ट्रेशन के लिए जाता है तो उसे अपने अजीबोगरीब बिहेव की वजह से बाहर कर दिया जाता है। तभी turbo को गिगानिया नजर आता है तो turbo अपनी स्पीड से टीटो को वहाँ खींच कर ले जाता है। टीटो turbo को बाहर निकाल कर सबको दिखाकर कहता है कि यह नेक्स्ट इंडी पाँच सौ चैंपियन है। तो सब उसका मजाक उड़ाने लगते हैं कि उसका ड्राइवर एक स्नेल है। तो turbo अपने हुनर का एक डेमो देता है और सब उसकी स्पीड देखकर शॉक्ड हो जाते हैं। turbo पूरे एक लैप का चक्कर लगाता है और उसकी स्पीड दो सौ छब्बीस मील प्रति घंटे की होती है, जो कि एंट्री के लिए काफी थी। अब सोशल मीडिया पर हर जगह turbo का नाम गाने भी बनने लगते हैं, लेकिन इंडी पाँच सौ रेसिंग के सी ई ओ turbo को रेस में लेने से मना कर देते हैं और कहते हैं कि मैं नहीं चाहता कि रेस में किसी गोंगे की जान जाए या फिर उसे चोट आए।
और अब turbo के छाने लगते हैं।
लेकिन टीटो और उसके साथी एक मौका मांगते हैं। तभी गिगानिया वहां आकर उन्हें सपोर्ट करता है कि उसे भी एक मौका मिलना चाहिए। ये देख सी ई ओ रेडी हो जाता है और अब सब बहुत खुश होते हैं। लेकिन turbo देखता है कि उसका भाई चेट खुश नहीं होता। चेट उसे कहता है कि मैं नहीं चाहता कि रेस में तुम्हारी जान जाए या फिर तुम्हें कोई चोट पहुंचे। फिर रात को turbo गिगानिया की कार और ट्रॉफी देखने के लिए जाता है, लेकिन तभी वहाँ गिगानिया आ जाता है और turbo की इंसल्ट करके उसे वापस घर जाने को कहता है। फिर दिखाया जाता है कि अगले दिन सभी रेसर रेस के लिए ग्राउंड में आ जाते हैं। तभी वहाँ टीटो भी अपने सभी दोस्तों के साथ पहुँच जाता है, मगर turbo का भाई वहाँ से उसे पकड़ कर ले जाता है।
तो एक बच्चा चला जाता
वहीं एंजेलो भी टीवी पर रेस देख रहा होता है। रेस स्टार्ट हो जाती है, जिसमें आज turbo भी उनके बीच दौड़ रहा होता है। कार के बीच में वो खुद को देखकर बहुत घबरा जाता है और वो सबसे पीछे रह जाता है, जहाँ पर उसके साथी उसे मोटिवेट करते हैं। और अब turbo वापस रेस में आ जाता है। turbo फुल जोश के साथ रेस करने लगता है, जिससे अब वो कारों को पीछे छोड़ता गिगानिया के बराबर आ जाता है। ये देख गिगानिया turbo को हिट करता है, जिससे turbo इंजर्ड हो जाता है और अब वो निराश भी हो जाता है। लेकिन turbo हार नहीं मानता और वापस से रेस करने लगता है। वो उन सभी रेसिंग कारों को ग्रास कटर और लुढ़कने वाले टमाटर समझने लगता है, जिससे turbo में और ज्यादा जोश आ जाता है और वो अपने है।
है, आगे बढ़ फुल स्पीड
लेकिन गिगानिया उसे वापस से नुकसान पहुंचाने की कोशिश करता है, लेकिन turbo से पीछे कर आगे निकल जाता है और आगे निकलने के चक्कर में गिगानिया की कार का बैलेंस बिगड़ जाता है और बहुत सारी कारों का एक्सीडेंट हो जाता है। उसी दौरान गिगानिया turbo का कवर निकाल देता है, जिससे वो फिनिशिंग लाइन पर नहीं पहुंच पाता।
और अब उसकी स्पीड एक स्नेल जैसी नॉर्मल हो जाती है, जिससे अब turbo निराश हो जाता है। वहीं उसका भाई turbo को निराश होता देख कई खतरों का सामना करता को पर बैठकर turbo तक पहुंचता है। विप्लैश भी अपने साथियों के साथ वहां पहुंच जाता है और सब turbo को वापस रेस को पूरी करने के लिए मोटिवेट करते हैं। turbo वापस से रेस स्टार्ट करता है। सभी देखकर कि turbo ने हार नहीं मानी और वापस से रेस स्टार्ट कर दी, जिससे सभी लोग turbo के लिए ताली बजाने लगते हैं। वहीं गिगानिया turbo को रेस नहीं जीतने देना चाहता था, इसीलिए अपने गाड़ी को खींचता है और रेस जीतने की हर मुमकिन turbo फिनिशिंग लाइन पर पहुंचने वाला है तो गिगानिया उसे रोकने के लिए पैर से उसे मारने की कोशिश करता है, लेकिन फिर turbo अपने शेल में जाकर गुलाटी लगाता है और रेस जीत जाता है।
देता है, कोशिश करता है।
सब बहुत खुश होते हैं और फिर turbo को ट्रॉफी दी जाती है। वही एंजेलो भी खुशी में टाको सभी को फ्री में दे देता है और फिर वो सब वापस अपने घर आ जाते हैं। अब स्टार लाइट turbo की वजह से बहुत फेमस हो जाता है और अब यहाँ पर मौजूद सभी दुकानें अच्छे से चलने लग जाती है। फिर टीटो turbo को एक नई बॉडी गिफ्ट करता है, जिससे turbo की स्पीड वापस आ जाती है और फिर सभी घोंगे वापस ट्रैक पर आ जाते हैं, जिन सभी के लिए वहाँ एक नया ट्रैक बनाया होता है। फिर हमें दिखाया जाता है कि सभी घोंगे सभी साथ में वापस रेस करते हैं और यहीं पर इस मूवी की हैप्पी एंडिंग हो जाती है।
और काफी एडवांस
और गाइस अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और अगर आप इसी और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई लिंक से वॉच कर सकते हैं।
और वीडियोस देखना।
Thanks for watching.